नमस्कार साथियों, आज मैं आपको इस वीडियो में कॉलम से जुड़ी जानकारी दूंगा। Positive builder यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूं अविनाश शर्मा। साथियों, आप देख सकते हैं कि यहां पर आपको ये कॉलम दिख रहा होगा। अब बहुत सारे लोगों लोगों के मन में ये डाउट रहता है कि हम steel पर ज़्यादा प्रोवाइड करेंगे तो हमारा जो कॉलम है वो मजबूत और सुरक्षित बनेगा। ऐसा कुछ नहीं है साथियों। आपके कॉलम की मजबूती डिपेंड करती है उसके सेक्शन के ऊपर, उसके साइज़ के ऊपर। अगर आपके कॉलम का साइज़ बहुत कम है, जैसे 9 बाई 9 इंच 230 बाई 230 एमएम का कॉलम है और उसमें steel जो है आपने भर भर के डलवाया है, उसमें जो है वो आपने सिक्स लेग टाइज प्रोवाइड कर दी हैं। जैसे कि अगर एक टाइज होगी तो उसे हम टेक्निकल टर्म में कहेंगे टू लेग्ड, जब दो टाइज प्रोवाइड की जाएंगी तो वो हो गया फोर लेग्ड, जब तीन टाइज होंगी तो सिक्स लेग्ड। मान लीजिए आपने 230 बाई 230 एमएम के कॉलम में आपने डाल दिया, 9 बाई 9 इंच के कॉलम में डाल दी ज़्यादा से ज़्यादा steel, भर दिया पूरे कॉलम को, उसमें जो है वो जो आपके सेक्शन एरिया है, जो आपके कॉलम का जो साइज़ है आपके कॉलम का, उसका सारा एरिया, ग्रोस एरिया निकाल कर उससे आठ परसेंट जो है, आठ परसेंट तक ही आप concrete, सॉरी, आप जो है वो steel प्रोवाइड कर सकते हैं। उससे ज़्यादा steel प्रोवाइड करेंगे तो स्ट्रेंथ है वो कम होगी। तो साइज़ के ऊपर, सेक्शन के ऊपर डिपेंड करता है आपके कॉलम की मजबूती, ना कि steel के ऊपर। आठ परसेंट से ज़्यादा steel कभी भी प्रोवाइड ना करें अपने कॉलम में। ग्रोस एरिया का जो है आठ परसेंट ही आपको प्रोवाइड करना है, इससे ज़्यादा नहीं प्रोवाइड करना है। तो आपके जो कॉलम की मजबूती है वो सेक्शन साइज़ के ऊपर डिपेंड करेगी, ना कि steel के ऊपर। और ज़्यादा रेशियो भी आप प्रोवाइड करेंगे उससे भी जो है वो concrete में बहुत सारे बदलाव होते हैं। जैसे ज़्यादा सीमेंट आपने डाल दिया तो उससे जो है वो भी आपके कॉलम के लिए अच्छा नहीं है। तो एक सही रेशियो में आपको कॉलम में जो है वो concrete की कास्टिंग करनी है, concrete बनानी है। अब जैसे जो है IS कोड में क्या हुआ है, आपने देखा बदलाव होते रहते हैं, सीमेंट में जो चेंजेस होते हैं उसी तरह से जो है वो बदलाव भी आपकी बिल्डिंग्स में रेशियो में भी होंगे। जैसे कि पहले ओपीसी सीमेंट आता था तो हम जो है वो ज़्यादातर एक दो चार की रेशियो इस्तेमाल करते थे। फिर पीपीसी सीमेंट आया तो उसमें बदलाव आ गए, उस सीमेंट में जो है वो इंग्रेडिएंट चेंज हुए, उसकी स्ट्रेंथ में चेंजेस आए और वो जो है स्ट्रेंथ किस तरह से गेन करता है वो सारी चीज़ों में जो है वो अंतर दिखा। तो उस हिसाब से अब जो है वो आपके IS कोड में जो है वो रेशियो भी चेंज की गई हैं। जैसे कि अब जो है एक डेढ़ तीन की रेशियो, एम ट्वेंटी ग्रेड से नीचे की रेशियो हम concrete जो है आरसीसी बिल्डिंग में concrete की रेशियो रखते हैं, इससे नीचे नहीं रख सकते। तो वो सारी टेक्निकल टर्म्स जो है वो हर किसी को पता नहीं होती साथियों, ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्टर भाइयों को, क्योंकि वो उस फील्ड से नहीं होते। तो अगर आप भी आपको साइट या फिर इस तरह की फील्ड में जाना है, अगर आप एक सिविल इंजीनियर हैं, अगर आप एक अच्छे कॉन्ट्रैक्टर बनना चाहते हैं, तो इन सभी चीज़ों के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप कहीं पर भी फंस जाते हैं तो हमें, हम जो है वो आपकी सहायता करेंगे। अगर आप साइट विज़िट करवाना चाहते हैं, आप अपने इस काम का काम की इंस्पेक्शन करवाना चाहते हैं, आपको साइट सुपरवाइज़र चाहिए जो आपके घर का काम करवा सके, क्योंकि आज का, आजकल का दौर जो है बहुत बिज़ी लोग रहते हैं, आजकल के टाइम में उनके पास समय नहीं होता, लेकिन घर की कंस्ट्रक्शन करवाना, अच्छे से करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि घर बिल्डिंग एक बार बनती है दोस्तों, बार बार नहीं बनती। तो उन लोगों के लिए जो है वो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है कि आप जो है एक हायर कर लीजिए एक साइट इंजीनियर को, सुपरवाइज़र को, ताकि वो आपके घर की, आपके बिल्डिंग के जो है वो देख रेख कर सके, उसमें जो काम चल रहा है उसको अच्छे से करवा सके और आपके घर और बिल्डिंग को मजबूत बना सके। साथियों, आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो positive builder यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि इस तरह की महत्वपूर्ण वीडियो और जानकारी आपको समय पर मिलती रहे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।